आपके लेकर आ गए Biomolecules class 11th का, जो कि biology का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसके मस्ट do PYQs जो कि आपको जरूर करके जाने चाहिए। पहला क्वेश्चन है, cellulose does not form the blue colour with iodine because. तो दोस्तों NEET 2023 का ये क्वेश्चन है। ऑप्शन है it breaks down when iodine reacts with it, it is a disaccharide, it is a helical molecule, या फिर it does not contain complex helices and hence can not hold iodine molecule. तो ये दोस्तों डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसका दोस्तों सिंपल स्ट्रक्चर हो, होता है, बाकी तो आपके गलत ही है कि ये डाइसैकराइड नहीं होता, ये पॉलीसैकराइड होता है और ये टूटता नहीं है, ये उन मॉलिक्यूल्स को होल्ड ही नहीं कर पाता है। हेलिकल तो ये कहीं से भी नहीं होता। स्टार्च दोस्तों हेलिकल होता है, ये आपको ध्यान में रखना है, इसलिए वो आयोडीन को होल्ड कर लेता है। अगला क्वेश्चन है, malonate inhibits the growth of pathogenic bacteria by inhibiting the activity of, तो NEET 2023 में और 2020 में हमसे ये सवाल पूछा। तो दोस्तों मेलोनेट जो है वो सक्सिनिक डिहाइड्रोजनेस को इनहिबिट कर देता है, यानी कि ये उसका कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है NEET 2023 का, आपको दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला है low temperature preserves the enzyme in temporarily inactive state whereas high temperature destroys enzymatic activity because proteins are denatured by heat. तो ये दोस्तों सही स्टेटमेंट है। लो टेम्परेचर पर इनएक्टिव रहता है लेकिन वो प्रिजर्व रहता है अपनी क्वालिटी में, लेकिन जब उसको आप ज़्यादा हीट कर देंगे तो उसके प्रोटीन डीनेचर हो जाते हैं। तो ये सही स्टेटमेंट है। अगला है when the inhibitor closely resembles the substrate in its molecular structure and inhibits the activity of the enzyme, it is known as competitive inhibitor. तो ये दोस्तों सही स्टेटमेंट है। मान लीजिए ये कोई एक्टिव साइट है और ऐसे कोई जुड़ता है, तो मान लीजिए ऐसा कोई और है तो वो कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर कहलाता है, जो कि अपने स्ट्रक्चर में सबस्ट्रेट के बहुत सिमिलर दिखता है। तो पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा भी सही है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है NEET 2023 का ही है। Given below are two statements, a protein is imagined as a line and the left end is represented by the first amino acid C terminal and the right end represented by the last amino acid N terminal. तो ये दोस्तों गलत स्टेटमेंट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों अगर ये प्रोटीन एक लाइन है तो एन सी, तो लेफ्ट में दोस्तों आपका फर्स्ट अमाइनो एसिड होता है एन, और लास्ट में दोस्तों आपका राइट में लास्ट अमाइनो एसिड आपका होता है दोस्तों सी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो पहला आपका फॉल्स स्टेटमेंट हो गया, क्योंकि इसमें दिया है पहला जो अमाइनो एसिड है वो सी टर्मिनल है। अगला है adult human haemoglobin consist of 4 sub units, 2 alpha type and 2 beta type. तो ये दोस्तों सही स्टेटमेंट हो गया। हमारा ह्यूमन ग्लोबिन में क्वाटरनरी स्ट्रक्चर होता है और 4 सब यूनिट्स होती हैं, 2 अल्फा टाइप और 2 बीटा टाइप। तो ये ट्रू है। तो statement 2 is true but statement 1 is false. तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको मैच करना है। तो प्रोटीन को आप किससे मैच कर सकते हैं दोस्तों? तो प्रोटीन्स में दोस्तों आपका पेप्टाइड बॉन्ड्स पाए जाते हैं, तो ए का फोर हो जाएगा, तो ये बचा और ये बचा। इसके बाद है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, मतलब दोस्तों इनमें अनसैचुरेटेड कार्बन होगा तो सी सी डबल बॉन्ड होगा, तो बी का वन हो जाएगा, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। न्यूक्लिक एसिड आप जानते हैं दोस्तों, उसमें फॉस्फोडाइएस्टर आपके बॉन्ड पाए जाते हैं, और पॉलीसैकेराइड तो आप जानते हैं उनमें ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होते हैं, तो डी का थ्री हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, inulin is a polymer of, तो NEET 2023 का ये क्वेश्चन है, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, अमाइनो एसिड्स या फिर ग्लूकोज। तो दोस्तों आपको ध्यान से पढ़ना, इनुलिन लिखा हुआ है मतलब ये फ्रक्टोज का पॉलीमर है। अगर दोस्तों इंसुलिन लिख देता तो इंसुलिन में दोस्तों ये अमाइनो एसिड्स का पॉलीमर हो जाता है, तो आपको इनुलिन और इंसुलिन ध्यान से पढ़ना है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a secondary metabolite. तो दोस्तों सेकेंडरी मेटाबोलाइट कौन नहीं है? कुरकुमिन तो दोस्तों है, कुरकुमिन जो है दोस्तों आपका एक ड्रग है, मॉर्फिन दोस्तों आपका एक एल्कलॉइड है, और ये जो एंथोसाइनिन जो है दोस्तों आपका एक पिगमेंट है। लेसिथिन आपका नहीं है, ये दोस्तों आपके सेल मेम्ब्रेन में पाए जाने वाला फॉस्फोलिपिड है, तो ये बात इसके बारे में आपको ध्यान में रखनी है, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, exoskeleton of arthropods is composed of glucosamine, cutin, cellulose या फिर काइटिन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा काइटिन। ये दोस्तों किससे बनता है? एन एसिटाइल ग्लूकोजामीन और नैम के ये पॉलीमराइजेशन से बनता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, Read the correct statement on lipids and find out the correct set of statement. पहला है lecithin found in the plasma membrane is a glycolipid, तो ये दोस्तों गलत स्टेटमेंट हो जाएगा, फॉस्फोलिपिड वो होता है। तो ए जैसे ही आपने गलत माना तो ए ए ए ये आपका सी डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तो ऐसे आपको ऑप्शन को एलिमिनेट कर लेना है। बाकी तो दोस्तों सही है, saturated fatty acid possess one or more C C double bond, तो ये दोस्तों गलत हो, हो जाएगा, सैचुरेटेड में दोस्तों सिंगल बॉन्ड होता है। इसके बाद है gingelly oil has lower melting point hence remains as oil in winter, तो ये दोस्तों आपका सही स्टेटमेंट है, ये एनसीईआरटी की लाइन भी है। अगला है lipids are generally soluble insoluble in water but but soluble in some in और सम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, तो ये भी दोस्तों सही स्टेटमेंट है। और when fatty acid is esterified with glycerol monoglycerides are formed, तो ये भी दोस्तों सही स्टेटमेंट है, सी डी ई आपके सही है। आगे बढ़ते हैं, are dehydration links are dehydration reaction links two glucose molecules to produce maltose. If the formula for glucose is C six H twelve O six, what is the formula of maltose. तो दोस्तों आप जानते भी होंगे कि माल्टोज का फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven. तो दोस्तों हमको यहाँ पर ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर दोस्तों क्या हो रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है। तो यहाँ से दोस्तों आपको एच टू ओ निकाल लेना है। तो ज-, ज-, जब आप दोस्तों एच, एच टू ओ निकालेंगे तो यह, यहाँ पर सी ट्वेल्व हो रहा है तो वो तो वही रहेगा। एच टू ओ से निकालेंगे तो ट्वेंटी फोर में से दो आपके जो हाइड्रोजन है वो चले जाएँगे, C twelve H twenty two हो जाएगा। और यहाँ पर टू सिक्स जा ट्वेल्व ऑक्सीजन हो गए हैं, तो एक ऑक्सीजन एच टू ओ के साथ चल, चले जाएगा और C twelve H twenty two O eleven. तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ऐसे भी आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। Which of the following bond is formed as a result of reaction of carboxyl group of one amino acid with amino group of other amino acid with elimination of water. तो ये दोस्तों कौन सा बॉन्ड होता है कि एक कार्बोक्सिल ग्रुप और एन एच टू ग्रुप जो है वो रिएक्ट करते हैं। तो दोस्तों आप, आप भी जानते होंगे पेप्टाइड बॉन्ड बनता है अमाइनो एसिड के बीच में। अगला क्वेश्चन है, in the reaction catalysed by the enzyme which of the following statement is correct. Enzyme decreases the activation energy for the formation of transition state. तो ये दोस्तों आपका सही स्टेटमेंट हो जाएगा, क्योंकि मान लीजिए ये आपका प्रोडक्ट ए, ये आपका प्रोडक्ट बी है और ये आपका रिएक्टेंट ए है। तो मेन में मान लीजिए एक्टिवेशन एनर्जी आपकी ये है इनिशियल, लेकिन जब दोस्तों आप एक एंजाइम का प्रयोग करते हैं तो एक जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो कम हो जाती है। तो पहला स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा। दूसरा तो दोस्तों गलत है कि transition form substrate to produce more difficult, तो ये दोस्तों गलत हो जाएगा। Enzymes increase the activation energy, तो ये भी दोस्तों गलत हो जाएगा। Enzyme substrate complex form during last for a very long time, तो ये दोस्तों गलत हो जाएगा। इंटरमीडिएट जो दोस्तों बहुत कम बचते हैं, मतलब बहुत कम टाइम तक रहते हैं। अ-, अगला क्वेश्चन है given below are two statements. पहला है amino acid have a property of ionizable nature of N H two and C O O H group, hence have different structures at different P H. तो ये दोस्तों सही स्टेटमेंट है, एन सी ई आर टी में भी ये दिया हुआ है। Amino acid can exist as zwitter ionic form at acidic and basic P H, तो ये भी दोस्तों सही स्टेटमेंट है। आपको ये जो फॉर्म है ये ध्यान में रखना है, एन एच थ्री प्लस और सी ओ ओ माइनस एक ज्विटर आयन अमाइनो एसिड अलग अलग पी एच पर बनते हैं, एसिडिक और पी एच बेसिक पी एच पर। तो दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। In the enzyme which catalyses the breakdown of H two O two hydrogen peroxide gives H two O plus O two, the prosthetic group is. तो दोस्तों इसमें कौन से एंजाइम यूज होते हैं, पेरोक्सीडेज और कैटालेज। तो इनमें दोस्तों आपको एक प्रोस्थेटिक ग्रुप दिया हुआ है हेम, तो ये प्रोस्थेटिक ग्रुप आपको दोस्तों ध्यान में रखना है। ये निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, ये क्या है दोस्तों, ये है एन ए डी, ये दोस्तों एक कोएंजाइम है। जिंक और नाइसिन, ये भी दोस्तों कोफैक्टर है। विम नियासिन जो है दोस्तों कोफैक्टर नहीं है, वो आपके इन्हीं जो यही जो एंजाइम्स हैं उसका इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। जो आपका एन ए डी एंजाइम है उसका दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। नियासिन और जिंक, जिंक जो दोस्तों कार्बोक्सी पेप्टाइडेज से रिलेटेड है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आ, आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है correct statement. Lipids have only single bonds.
Having only single bonds are called unsaturated fatty acid, तो ये दोस्तों गलत हो जाएगा, डबल बॉन्ड से होता है अनसैचुरेटेड, तो ए ऑप्शन तो आपका गलत हो गया। इसके बाद आप ऑप्शन देखें तो सी आपका एलिमिनेट हो गया। इसके बाद है लेसिथिन is a phospholipid, तो ये दोस्तों सही स्टेटमेंट है कि लेसिथिन फॉस्फोलिपिड होता है। इसके बाद है ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन ग्लिसरॉल, तो ये दोस्तों एनसीईआरटी में दिया हुआ है, सही स्टेटमेंट है, तो बी और सी आपका करेक्ट हो जाएगा। ग्लिसरॉल का अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन ऐसा दिखता है, अगर स्ट्रक्चर भी आ जाए तब भी आपको पहचानना चाहिए, तो बी एंड सी करेक्ट हो जाएगा। डी है palmitic acid has twenty carbon atoms including carboxylic carbon, तो ये दोस्तों गलत स्टेटमेंट है दोस्तों। पाल्मिटिक एसिड में दोस्तों सिक्सटीन कार्बन एटम्स होते हैं और अराकिडोनिक एसिड जो है दोस्तों उसमें ट्वेंटी कार्बन होते हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रख रखना है। अगला क्वेश्चन है identify the basic amino acid from the following, glutamic acid, lysine, valine या फिर टायरोसिन। तो दोस्तों ग्लूटामिक एसिड इसके नाम से ही पता चल रहा है ये एसिडिक है। लाइसिन जो दोस्तों आपको ये ध्यान में रखना है कि ये बेसिक है, और आर्जिनिन का भी अगर आपको नाम दिख जाए तो वो भी बेसिक है। वैलिन दोस्तों आपका एक न्यूट्रल अमाइनो एसिड है, तो हमको बेसिक बताना था, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आज का आखिरी question, which of the following most abundant protein in animals, collagen, lectin, insulin या फिर हीमोग्लोबिन। तो दोस्तों कोलाजन जो है एक इंट्रासेलुलर सब्सटेंस है, वो मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन है एनिमल्स में, ये आपको ध्यान में रखना है। प्लांट्स का कौन सा है आपको comment में बताना है। तो thanks for watching. आप डेली एमसीक्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप कम्युनिटी पोस्ट में आना उसके लिए मत भूलिएगा। Thanks for watching, keep learning.
Mary had a little lamb, little lamb.